sports से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
तो 4 ग्रुप और 16 टीमों के बाद आज दिन है पांचवें ग्रुप की बात करने का, ग्रुप ई की बात करने का, जहां पर 4 बड़ी टीम मौजूद हैं और जिनमें से एक ऐसी टीम भी है जिन्होंने 3 बार यूरो अपने नाम किया है। पोलैंड, Sweden, Spain और SLOVAKIA, 4 बड़ी टीम है इस ग्रुप ई में और दावेदारी इस ग्रुप से भी 2 टीमें ही निकलेंगी। जो अच्छा खेलेगा वो आगे बढ़ेगा और जो नहीं वो रह जाएगा। तो शुरुआत करते हैं पोलैंड से। पोलैंड के बारे में टीम प्रोफाइल देखेंगे, मैच फैक्ट्स देखेंगे, टीम लाइनअप देखेंगे, स्क्वाड उनका किस तरीके से है। कि अगर पोलैंड के लिए अगर बात करें तो पोलैंड लगातार ये उनका चौथा टूर्नामेंट होगा यूरो में अगर देखा जाए। एक काफ़ी उभरती हुई टीम और डेवलप्ड टीम के हिसाब से पोलैंड की टीम आ रही है नज़र। अगर इस क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड की बात की जाए तो 10 मैच में 8 जीत पोलैंड ने दर्ज की है, 1 ड्रॉ और 1 हार है। अच्छा रिकॉर्ड है इस क्वालिफिकेशन राउंड तक की तो अगर बात की जाए, जिसमें 18 गोल भी शामिल हैं। गोल शामिल होने के कारण जो है आपका बड़ा एडवांटेज होता है robert Lewandowski का। Robert Lewandowski बहुत अच्छे फॉर्म में है और यही एक नतीजा है कि पोलैंड की टीम अटैक मोड में बहुत ज़्यादा है और स्कोर करने के लिए सक्षम भी है इस यूरो की सीज़न पे। लेकिन अगर इसके बाद मैं इनकी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बात की जाए और अगर टीम लाइनअप की बात की जाए तो किस तरीके से चीज़ें निकल कर आएंगी वो अभी की स्लाइड में पता चलेगी। अगर अपीयरेंस की बात की जाए तो जैसा कि बताया था, चौथा अपीयरेंस है पोलैंड का इस यूरो में। एक कंसिस्टेंट टीम के तौर पर उभरती हुई पोलैंड की टीम आई है और अगर इनका बेस्ट की बात की जाए तो 2016 में जो यूरो हुआ था उसमें ये टीम क्वार्टर फाइनल्स तक पहुंची थी। लेकिन उम्मीद है और मौका होगा इस बार पोलैंड के लिए कि इस यूरो में वो ना केवल सिर्फ क्वार्टर फाइनल तक पहुंचे लेकिन क्वार्टर फाइनल के आगे भी जाने की कोशिश करे, क्योंकि इसके यहाँ इनकी टीम बहुत अच्छी है, यहाँ पर इनका स्क्वाड बहुत ज़्यादा अच्छा है। स्ट्रेंथ की अगर बात करें तो उन्होंने केवल एक मैच हारे हैं पिछले 8 गेम्स में अगर यूरोपियन चैंपियनशिप की बात करें, जिसमें से उन्होंने 2 में जीत हासिल की है। हाँ, 5 मैच ड्रॉ भी रहे हैं उनके, लेकिन अगर हार की बात की जाए तो सिर्फ एक ही हार उन्हें मिली है चेक रिपब्लिक के अगेंस्ट में 2012 के ग्रुप स्टेज में ही। तो ये एक अच्छा रिकॉर्ड होता है और एक स्ट्रेंथ के तौर पर बात आती है पोलैंड की अगर बात देखा जाए। वीकनेस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी कई जैसे दूसरी टीमें आती हैं हमारे सामने, उसी के हिसाब से पोलैंड की भी एक टीम है कि गेम्स जब होते हैं, मैचेस जब होते हैं तो एक से ज़्यादा गोल स्कोर करने में नाकामयाब रहती है। पिछले 11 मैचेस का अगर रिकॉर्ड देख लें तो वो ऐसे ही रही है कि एक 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 करके ही वो गोल स्कोर करते हैं, एक से ज़्यादा गोल स्कोर करने में दिक्कत आती है। इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है लेकिन Robert Lewandowski जो कि बुंडेसलीगा में हाई स्कोरर रहे हैं, गर्ड मुलर का रिकॉर्ड तोड़ा है उन्होंने लेकिन एक ही गोल पिछले अपने लास्ट 10 मैच में किया है। तो ये हो सकता है एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, लेकिन ये एक वीकनेस के तौर पर भी सामने आता है क्योंकि वर्ल्ड कप और यूरो शामिल किया है इसमें। उनका आखिरी जो गोल है वो पोर्चुगल के अगेंस्ट आया था, लेकिन और 2016 के जो क्वार्टर फाइनल है उसी में आया था। उसके बाद के जो मैच है उसमें गोल नहीं नज़र आए हैं। हालांकि वो एक ताकत के रूप पर उभरेंगे। लेकिन अगर पोलैंड की बात हुई है तो पोलैंड के बाद दूसरी एक ऐसी भी टीम है जो कि अंडरडॉग हो सकती है और हो सकती है कि वो इसमें बड़ी हैवी वेट्स टीम को हरा सके। लेकिन अगर टीम स्क्वाड की बात करें उस पर जाने से पहले पोलैंड का, तो lukas fabianski और शिजिस्नी ये दोनों जो हैं इंपॉर्टेंट गोलकीपर्स के तौर पर होंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट हैं। और शिजिस्नी तो यूवेंटस के गोलकीपर हैं और काफ़ी अच्छे फॉर्म पे हैं। बेडनारेक इनके बहुत ज़बरदस्त डिफेंडर होंगे। गिलिक इनके पास में है, हेलिक, माइकल हेलिक इनके पास में है, इंपॉर्टेंट होंगे। और अगर मैं सीधे फॉरवर्ड लाइन पर जाऊं तो फॉरवर्ड लाइन पे मुझे ऐसे दो प्लेयर्स दिखते हैं, अर्काडुइज मिलिक और robert lewandowski, जिसकी अभी बात की थी और दुनिया चर्चा कर रही है इन प्लेयर्स की। तो अभी तो ये की प्लेयर्स होंगे पोलैंड के इस सीज़न यूरो में, अगर यूरो में पोलैंड को आगे बढ़ना है और इनको खेलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। पोलैंड के बाद अगर दूसरी टीम की बात करें तो वो होगी स्लोवाकिया। स्लोवाकिया की बतौर अगर बात की जाए तो एक ठीक ठाक टीम के तौर पर उभर रही है, हालांकि वो ग्रुप स्टेज तक पहुंचने में कामयाब हो चुकी है। और स्लोवाकिया का अगर इस 2020 क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड देखें तो 10 में से 5 मैच उन्होंने जीते हैं, 2 मैच ड्रॉ और 3 में हार मिली है। लेकिन अगर उन 10 मैचों के हिसाब से इनका गोल रिकॉर्ड देखा जाए तो गोल रिकॉर्ड 15 है, मतलब गोल स्कोर करने का रिकॉर्ड उनका 15 है। तो यहाँ पर भी एक चीज़ देखी जा सकती है कि ये भी टीम अटैकिंग ज़्यादा अच्छा गेम खेलती है, लेकिन डिफेंस में चोक कर जाती है क्योंकि 12 गोल कंसीड भी किए हैं इन्होंने अपनी हार के इसमें। लेकिन अगर इसके बाद मैं इनकी शीट के बारे में पढ़ूँ, इनके जो इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में पढ़ा जाए और टीम के बारे में बात की जाए तो वो किस तरीके से होता है वो भी इसी स्लाइड में आपको पता चलेगा। जैसे कि बात की जाए अपीयरेंस की, तो स्लोवाकिया इस यूरो में उनका तीसरा अपीयरेंस होगा। बहुत ज़्यादा ही एक्सपीरियंस टीम नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस साइड नहीं है। लास्ट 2016 में ये टीम आई थी और ये कंजिक्यूटिव इस बार भी आ रही है। तो 2016 में लास्ट 16 तक तो पहुंच चुकी थी। अब इस यूरो में देखते हैं कि इस ग्रुप में क्या वो स्पेन, स्वीडन, पोलैंड जैसी टीम को हरा के आगे बढ़ सकती है। स्ट्रेंथ की अगर बात की जाए तो इनका जो ओपन प्ले का गेम है, ओपन प्ले का डिस्प्ले जो होता है स्लोवाकिया टीम का, 15 में से 14 गोल ओपन प्ले के डिस्प्ले से आए हैं 2020 क्वालिफायर में। तो ये इनका स्ट्रेंथ ज़रूर बताता है क्योंकि ये किसी दूसरी टीम से हाई रेशियो है इनका। कोई और टीम ओपन प्ले के गेम में इतना ज़्यादा स्कोर नहीं करी है जितना ज़्यादा स्लोवाकिया ने किया है। 93% का रेशियो इनके हाथ पर है। लेकिन अगर स्ट्रेंथ की बात होती है तो स्ट्रेंथ के साथ साथ आपके पास में वीकनेस भी आती है, क्योंकि एक वीकनेस वो ऐसी रहती है जो टीम को अपना पॉइंट्स बेसिस पर नीचे पायदान पर ढकेलती है, क्योंकि अगर हम सिर्फ ओपन डिस्प्ले की ही बात करेंगे तो ऐसा नहीं है कि कोई भी टीम सिर्फ इनको इस तरीके से मैच खेलने के लिए मौका देगी, वहाँ पर वीकनेस भी आएगी। और वीकनेस जैसा कि हमने ये देखा है कि 4 में से इनके 4 जो प्रीवियस मैच है उनमें से उन्होंने सिर्फ एक में जीत हासिल की है और यहाँ तक आने के लिए यूरोपियन चैंपियनशिप तक, क्योंकि इसके पहले के जो मैच से एडवांटेज इनको यही था कि उन्होंने पहले वो जीत रखे थे और पॉइंट्स इनके पास में कलेक्ट हो चुके थे। अगर यहाँ पर देखें मोर गोल्स की बात करें तो इनके पास में स्टैनिस्लाव लोबोटका जो है इंटरेस्टिंग फैक्ट में, और मैरेक हैमसिक जो नेपोली से खेलते रहते थे कुछ साल पहले, वो इंपॉर्टेंट प्लेयर भी थे, उन्होंने हाई स्कोर गोल किए हैं, 3-3 गोल दोनों के हैं, 3 गोल के साथ में एक असिस्ट भी है और किसी और स्लोवाकिया के प्लेयर से ज़्यादा है ये रिकॉर्ड, तो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हो सकता है। लेकिन अगर टीम लाइनअप की बात करें स्लोवाकिया की तो वो किस तरीके से हो सकती है इस यूरो के लिए, वो आपके सामने आएगा। अभी आपके पास डुब्रावका है, आपके पास मैरेक रोडका है जो कि गोलकीपर में अच्छी भूमिका निभा सकते हैं। और अगर आप में डिफेंडर्स की बात करें तो मुझे एक नाम दिखता है जो कि बड़ा नाम है, मिलन स्क्रीनियर का, वो हो सकते हैं एक बड़ा नाम। लेकिन अगर फॉरवर्ड की भी बात करें और मिडफील्डर की बात करें तो यहाँ पे जैसे अभी मैंने ये दोनों नाम लिए थे, मैरेक हैमसिक और स्टैनिस्लाव लोबोटका, ये दोनों इंपॉर्टेंट होंगे बहुत ज़्यादा, और जुराज कुक्का भी इंपॉर्टेंट होंगे अगर मिडफील्ड लाइन पे, जैसा कि ओपन प्ले की बात होती है स्लोवाकिया के गेम को लेके, क्योंकि यही लोग हैं जो इस तरीके का गेम का डिस्प्ले करते हैं। लेकिन जैसा कि अभी बताया गया था, स्लोवाकिया को ज़रूरी होगा स्पेन, स्वीडन और पोलैंड को हराना अगर आगे बढ़ना है। दो टीमों की बात हुई है, अब एक ऐसी टीम आ रही है जो 3 बार यूरो जीत चुकी है और एक बड़ा दावेदार है, और वो वर्ल्ड कप भी जीती हुई टीम। स्पेन की बात करेंगे, अगर स्पेन की बात करेंगे तो 3 बार जैसा कि उन्होंने हमने बताया आपको वो जीती है, 2008 में भी जीती है, 2012 भी जीती है। इस लेकिन euro 2020 क्वालिफिकेशन के रिकॉर्ड की अगर बात की जाए तो 80% रहा है इनका रिकॉर्ड। 10 में से 8 में जीत मिली है स्पेन को, 2 मैच ड्रॉ है। अच्छी बात यह है कि इन्होंने मैच हारे नहीं है अपने, और उससे भी अच्छी बात यह है कि 10 में से स्पेन ने 8 में जीत हासिल की है, तो 31 गोल भी किए हैं। और इंटरेस्टिंगली ये है कि इस स्पेन के पास में जो बड़ी की और बड़ा प्लेयर है, बड़ा फैक्टर माने जाते थे सर्जियो रामोस, वो इस साल नहीं होंगे, लेकिन तब भी इन्होंने सिर्फ 5 गोल ही कंसीड किए हैं। एक अच्छी चीज़ ये दर्शाता है कि अटैक में और डिफेंस में दोनों में ही इक्विवेलेंट है स्पेन इस बार। छोटा स्क्वाड लेके चल रहे हैं, 26 का स्क्वाड बोला था, 24 प्लेयर्स सिलेक्ट हुए थे, इसमें कई प्लेयर्स के साथ में दिक्कत भी आई है। अभी वो जब टीम लाइनअप आएगी हम आपको उसके बारे में बताएंगे। लेकिन अगर इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में बात की जाए स्पेन की तो वो क्या क्या होंगे, जैसे कि अपीयरेंस इनका 11वां है, यानी कि ये एक्सपीरियंस साइड है, काफ़ी लंबे समय से इस टूर्नामेंट में आते रहा है और यही यही चीज़ है कि इन्होंने 3 बार ये मैच, ये टूर्नामेंट जीता भी है। बेस्ट की अगर बात की जाए तो 1964, 2008, 2012 की विनर टीम रही है स्पेन की टीम। और अगर 2008 और 12 की बात करें तो रीसेंट टाइम ही होता है, ज़्यादा ही लंबा दूर की बात नहीं है। स्ट्रेंथ की अगर बात की जाए तो लास्ट 37 गोल जो है स्पेन ने किए हैं यूरोपियन चैंपियनशिप में, वो इनसाइड बॉक्स पे है। तो जैसे कि हमने SLOVAKIA की बात की थी ओपन प्ले में, इनकी जो स्ट्रेंथ है ये इनसाइड बॉक्स में गोल करते ही करते हैं प्लेयर्स इनके, यानी कि इनके फॉरवर्ड और इनके अटैकिंग मिडफील्डर्स जो हैं वो ज़्यादा क्रूशियल होते हैं और वो डेडली रहते हैं जब वो बॉक्स में रहते हैं और उनको जब बॉल रिसीव करती है, यानी कि ये समझ लीजिए कि आपका सेकेंड या थर्ड टच जो रहता है वो सीधे गोल पे ही जाता है, तो इंपॉर्टेंट होगा। वीकनेस लेकिन ये है कि लास्ट के जो दोनों मैच हैं, जो लास्ट दो मैच स्पेन ने खेला है, जो टोटल 10 में से बात हो रही थी जीतने वाली, वो दोनों ही मैच हार गई थी। और लास्ट जो 16 मैच आप चैंपियनशिप की बात की जाए, 11 में जीत आके 3 ड्रॉ है, उसके बाद में जो दो लास्ट के मैच है वो इन्होंने हारे भी हैं। वो क्रोएशिया और इटली के अगेंस्ट इनकी जो है हार हुई है। तो क्रोएशिया की टीम और इटली की टीम भी क्योंकि बहुत बड़ी टीम है और उसके अगेंस्ट में इन्होंने हार पाई थी। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि इनके जो कोच हैं लुइस एनरिके, जो बार्सिलोना से भी जुड़े हुए थे काफ़ी समय पहले, उन्होंने बतौर खिलाड़ी भी यूरोपियन चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट किया था और वो एज अ प्लेयर भी मैच खेले थे। लेकिन अगर इन सब चीज़ की बात होती है और इसके बाद टीम लाइनअप और टीम का जो स्क्वाड है, बैलेंस है, वो किस तरीके से होता है स्पेन का, वो अभी आपको दिखेगा कि आपके पास में उनाई साइमन तो हैं, david de gea भी हैं, रॉबर्ट सैंचेज भी हैं, तीनों बड़ा नाम है। वियारियल से इन्होंने मैच यूरोपा जिताया था, हमें पता ही है, और उन्हीं के अगेंस्ट में आपके पास में david de gea थे। तो इन दोनों में से देखना होगा कि स्पेन किसको अपना पसंदीदा गोलकीपर चूज़ करता है। डिफेंडर्स की अगर बात की जाए तो आपके पास में सर्जियो रामोस नहीं है, जैसा कि अभी बात हुई थी, उन्हीं के जगह में अमेरिक लापोर्ट आए हैं और लापोर्ट को स्पेन से खेलने का मौका मिला है, वो स्पेन के नागरिक बन चुके हैं। स्पेन की गवर्नमेंट ने उन्हें अप्रूवल दे दिया था कि हाँ आप हमारे यहाँ से खेल सकते हैं। वहीं एरिक गार्सिया भी इंपॉर्टेंट होंगे, 20 साल के यंग प्लेयर हैं जो कि मैनचेस्टर सिटी से बार्सिलोना जुड़ चुके हैं। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे यंग प्लेयर्स के हिसाब से। वहीं जॉर्डी अल्बा आपके पास में आपको एक्सपीरियंस देते हैं। डिएगो लोरेंटे की बात की जाए, सीजर एस्पिलिक्वेटा का सीज़न बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है चेल्सी से, क्योंकि टीम इतनी बड़ी है और प्लेयर्स इतने ज़्यादा ज़रूरी हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट होगा कि कुछ बड़े प्लेयर्स के बारे में ज़्यादा जानकारी देना। sergio busquets को कोविड हो गया है तो वो फिलहाल 15 दिन के आसपास तो नहीं खेल सकेंगे, 15 दिन में जितने मैच होंगे वो मिस करेंगे, तो ये एक दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये कप्तानी भी करते, अगर स्पेन में ये होते तो यही कप्तानी करते। thiago alcantara, Koke, Dani Olmo, उसके बाद में rodri, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होंगे मिडफील्ड के तौर पर। अगर लाइन देखी जाए, ठीक ठीक मिडफील्ड है। अटैक के लिए gerard moreno, Alvaro Morata दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे।
जो यूरो की टॉप 20 में टॉप 5 हमने फॉरवर्ड लाइन रखी थी, उसमें gerard moreno का भी नाम था, क्योंकि उनका सीज़न बहुत ज़्यादा अच्छा रहा है स्पेन में, ला लीगा में, और उन्होंने यूरोपा जीता भी है। एल्वारो मोराटा ने यूवेंटस से बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। स्पेन एक बड़ी टीम होगी और ये इसमें कोई डाउट नहीं है कि अगर ये सेमीफाइनल तक पहुंच सके तो, क्योंकि प्लेयर्स इनके पास हैं जो ये दमदारी के साथ में आगे टीम को ले जा सकते हैं। लेकिन इसके बाद एक और टीम बचती है इस ग्रुप में, ग्रुप ई में आखिरी टीम है जो कि है स्वीडन। स्वीडन की अगर चर्चा करें तो स्वीडन भी, क्योंकि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में अगर बात की जाए तो एक बड़ा नाम है, बड़ा पावर हाउस कहलाया जाता है फुटबॉल में। आप सबको पता होगा ज़्लाटान इब्राहिमोविच का अगर नाम लिया जाए तो सबको स्वीडन पता चलता है, लेकिन वो इस टूर्नामेंट में खेलेंगे नहीं। वो स्वीडन से जुड़ ज़रूर गए हैं लेकिन इंजरी के कारण वो यहाँ खेल नहीं पाए, अगर होते तो ज़रूर खेलते। 2020 क्वालिफिकेशन रिकॉर्ड की बात की जाए तो 10 में से 6 मैच स्वीडन को जीत हासिल हुई है, 3 में ड्रॉ, 1 मैच हार। यहाँ पर एक और चीज़ पता चलती है कि ये भी अटैकिंग गेम ज़्यादा अच्छे तरीके से खेलती है स्वीडन की टीम और इनका डिफेंस थोड़ा सा कमज़ोर नज़र आता है। अगर इसके बाद में मैं इनके मैच की बात करूं और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स वाली शीट्स की पर जाएं और देखा जाए कि क्या इनकी वीकनेस और क्या स्ट्रेंथ हो सकती है, जैसे कि अपीयरेंस 7th है तो इनको भी अनुभव तो है, एक एक्सपीरियंस है euro 2020 में आने का, और यूरो का स्टेज किस तरीके से होता है, वहाँ पे मैच किस तरीके से खेला जाता है, कितना अच्छा होता है उसका। बेस्ट 1992 सेमीफाइनलिस्ट रही है स्वीडन की टीम, तो 1992 का जो यूरो हुआ था उसमें सेमीफाइनल तक पहुंची थी। अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए, 24 टीमें जो क्वालिफाई की हैं उसमें से स्वीडन का जो ओल्डेस्ट एवरेज है, ओल्डेस्ट एवरेज बतौर टीम के हिसाब से, मतलब उनकी टीम ऐसी है कि उनके पास में एवरेज प्लेयर्स काफ़ी सारे हैं। अगर आप देखा जाए टूर्नामेंट में तो 28 साल 325 दिन एवरेज एक एज निकल के आती है पूरे स्क्वाड की अगर बात की जाए तो। ये इंपॉर्टेंट इसलिए होता है कि आपके पास में एवरेज खिलाड़ी बहुत ज़्यादा हैं और उनके पास में एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या ये एक्सपीरियंस स्वीडन को यहाँ से आगे ले जा सकता है? आप अगर वीकनेस देखें तो पिछले 8 मैच में 6 तो स्वीडन ने हारे हैं। यूरोपियन चैंपियनशिप की अगर बात की जाए जिसमें से एक जीत और एक ड्रॉ मिला है इन्हें, और उनके पास में जो क्लीन शीट रही है वो फ्रांस के अगेंस्ट I थी 2012 ग्रुप स्टेज में, जो ड्रॉ रहा था इनका 0-0 का मैच जो था। और अगर इंटरेस्टिंग फैक्ट की बात करें तो अभी जैसे हमने अभी आपको बताया था कि जो 24 टीम में ओल्डेस्ट एवरेज वाली बात थी, वही इंटरेस्टिंग फैक्ट के हिसाब से भी आता है अगर स्वीडन की बात होती है कि इनकी टीम एक्सपीरियंस है, लेकिन टीम लाइनअप किस तरीके से होती है और स्क्वाड स्वीडन ने क्या चुना है इस बार, वो अभी आपको बताते हैं अगली स्लाइड में कि इनकी टीम क्या होगी। क्योंकि बड़ी उम्मीदें सबको थी कि ज़्लाटान अगर होते तो स्वीडन की तरफ से मज़ा आता, और इस यूरो में भी मज़ा आता कि आपके पास में रोनाल्डो अगर दिखते हैं तो फिर ज़्लाटान इब्राहिमोविच भी दिखते हैं, हैरी केन है आपके पास में, कई बड़े सारे खिलाड़ी हैं, लेकिन ऐसा है नहीं।
Sweden की अगर बात की जाए तो रॉबिन ऑल्सन हो सकते हैं इनके पहले first choice as a goalkeeper. उसके बाद माइकल लुस्टिग हो सकते हैं, विक्टर लिंडलॉफ क्योंकि मैनचेस्टर यूनाइटेड से अच्छा खासा सीजन रहा है, मार्टिन ओल्सन उनके पास में हो सकते हैं। और ये जो प्लेयर्स, ये जो दोनों तीनों प्लेयर्स की अगर बात की है, ये इंपॉर्टेंट डिफेंडर्स के हिसाब से उतर सकते हैं। अगर वहीं मैं मिडफील्डर्स की बात करूँ तो मुझे सेबेस्टियन larsson दिखते हैं, उसके बाद में एमिल फॉर्सबर्ग दिखते हैं जो कि अच्छा इनका बुंडेसलीगा में सीज़न रहा है, ठीक ठाक सीज़न रहा है। अगर मैं फॉरवर्ड की बात करूं तो डीएन कुलुसेव्स्की दिखते हैं, यूवेंटस से इनका प्रदर्शन अच्छा रहा है, इनका लिंकअप प्ले दोनों डिबाला और रोनाल्डो दोनों के साथ में काफ़ी अच्छा रहा है, और जॉर्डन larsson अच्छी टीम होगी। अगर फेवरेट्स की बात की जाए इस ग्रुप में तो स्पेन और पोलैंड हो सकती है। पोलैंड इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पोलैंड के पास इस सीज़न प्लेयर्स हैं जो उन्हें ग्रुप स्टेज से आगे तक ले जा सकते हैं। 5 ग्रुप की बात हो गई, 20 टीमों की बात हो गई, लेकिन आपके लिए एक ग्रुप धमाकेदार ग्रुप अभी भी बचा है क्योंकि वो है ग्रुप ऑफ डेथ और उसमें है बड़ी बड़ी टीमें। तो जिस हिसाब से वो टीमें हैं और जिस हिसाब का वो ग्रुप है उसी हिसाब से आपके साथ में हम एनालिसिस लेकर आएंगे टीम्स के बारे में, प्लेयर्स के बारे में, क्योंकि वो ऐसा ग्रुप होगा जहां पे प्लेयर्स की बहुत ज़्यादा बातें होंगी, टीम की हो सकता है कम बात हो, लेकिन उस टीमों में प्लेयर्स इतने सारे हैं कि बातें बहुत सारी होंगी उसके साथ में आपकी। लेकिन इस वीडियो में अभी तक इतना। और स्पोर्ट्स तक को आप देखते रहिए, लाइक कीजिए वीडियो, शेयर कीजिए videos और नोटिफिकेशन की बेल ज़रूर ज़रूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।